समस्या तो आपके पास हमेशा रहेगा। ये सोचिएगा कि हाँ समस्या आप साफ एकदम से खत्म कर देंगे, वो संभव नहीं है। समस्याएं तो होती नहीं है। देखिए इस कहानी से एक समझिएगा तो राजस्थान में एक था तूफानी लाल नामक व्यक्ति, ठीक, उसके जीवन में काफी समस्याएं चल रही थी और वो एक वहां पे जो एक थे दार्शनिक ही कहिए, ऋषि वगैरह तो लगेंगे कहने कि हाँ समस्या चल रही है तो जड़ी ले लो, ये ले लो, वो वगैरह ले लो, ये मंत्र करो, मतलब कि ऐसे आपको सॉल्यूशन बताएंगे जिसका कोई भी लॉजिक नहीं होता है। तो एक दार्शनिक थे वहां पे, दार्शनिक के पास उन्होंने गया और वो जाकर तूफानी लाल पूछा कि मेरे जीवन में तो बहुत सारी समस्याएं, जैसे मेरा नाम है तूफानी लाल, वैसे ही समस्या भी मेरे जीवन में तूफान मचाए हुए है, क्या हम करें कि समस्या खत्म हो जाए। तो दार्शनिक ने कहा कि फ्री में तो मैं किसी को कुछ सिखाता नहीं हूँ, तो मेरा तुमको बदले में तुम्हारे हर एक समस्या खत्म हो जाएगा, पर बदले में तुमको मेरा एक काम करना होगा। उसने कहा कि ठीक है, कौन सा काम है? तो उसने कहा कि देखो मैं जा रहा हूँ सोने, रात का टाइम है, और वो राजस्थान में था तो ऊँट रखा था, लगभग पचास सौ ऊँट था उसके पास, कि ये सभी ऊँट जब सो जाएंगे, बैठ जाएंगे, तब तुम क्या करना, तब तुम भी सो जाना, और सुबह में मेरा इतना काम कर दोगे, आज रात को तुम देखभाल कर दोगे, इसको सुला दोगे, सभी ऊँट को बैठा कर तब सोओगे। मतलब उन्होंने क्या कहा था कि सभी ऊँट जब बैठ जाए या सो जाए तब तुमको सोना है, तो फिर मैं सुबह में उसके एवज में तुम्हारे हर एक प्रश्न का जवाब दूंगा, तुम्हारी समस्या हर एक समाधान कर दूंगा। जब सुबह हुआ, वो आया जब मतलब कि दार्शनिक, तो इसको देखा, तूफानी लाल को पूछा कि सोए अच्छा से नींद लगा ना? ये कहाँ से अच्छा नींद लगा, आप कौन सा काम दे दिए थे कि रात में एक ऊँट बैठ रहा था तो एक ऊँट खड़ा हो जा रहा था। फिर इसी तरह रात भर कभी ऐसा स्थिति समय नहीं आया जबकि पूरा ऊँट एक साथ बैठ गया हो। तब उसने बताया दार्शनिक, देखिए यही तो मैं तुमको समझाने चाह रहा था, जीवन भी, भी समस्या इसी ऊँटों के प्रकार है, कभी एक को शांत करोगे एक हो जाएगा, एक को शांत करोगे एक खड़ा हो जाएगा। तो जीवन में कहने का अर्थ क्या है कि आप ये सोचिए कि समस्या हमेशा खत्म हो जाएगा, पूरा मतलब कि हंड्रेड परसेंट नहीं होगा। अगर समस्या खत्म भी हो जाए पूरा हंड्रेड परसेंट, तो फिर आप जी कर करेंगे ही क्या? लाइफ जीवन क्या है, समस्या संघर्ष का नाम है। यहाँ पे तो भगवान लोगों ने अवतार लिया, राम कृष्ण, उनके जीवन में जब समस्या खत्म नहीं हुआ जब तक वो धरती पे रहे, डे बाई डे आप उनके जीवन को देखिए नया नया समस्या। तो आपके और हमारे जीवन में समस्याएं कैसे खत्म हो सकती है? हाँ, समस्याओं को आपको विचार करना होगा कि कुछ समस्याएं होती है कि उसके बिना उससे आपके जीवन पे इंपैक्ट पड़ रहा है तो उसको पहले सुधार कीजिए, और कुछ समस्याएं होते ही नहीं, वो आपको सिर्फ उलझन होता है, ठीक है, कि जैसे मान लीजिए एक बार में अनेक काम आ गया तो समस्या थोड़ा उलझन है। अब उसमें आपको डिसाइड करना है कि इसमें प्राथमिक कौन है, कि सबसे पहले मुझे क्या पढ़ना है, अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो कौन जो है इसको टाल सकते हैं, आगे भी पढ़ सकते हो। थोड़ा देर निश्चिंत होकर बैठिए और डिसाइड कीजिए कि इसमें से जरूरी क्या है, पहले उसको निपटाना है, फिर द्वितीय दूसरे नंबर पे क्या है, सेकेंडरी क्या है, फिर टर्सरी क्या है। इस रूप में अपने को समस्या को आप निपटाएंगे तो आपको खुद दिखाई देगा। और कुछ समस्या क्या होता है कि आप कितना भी कोशिश कर लें उतना ही वो समस्या खराब होते जाएगा, इतना ही आप उसको सुलझाने का प्रयास करेंगे ना, उस समस्या समय के साथ ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाता है। तो इसलिए तो महात्मा बुद्ध ने कहा था उसी परिस्थिति पर, उसी समस्या पर, जब परिस्थिति समझ में नहीं आए तो एकांत भाव से अलग होकर तटस्थ होकर सिर्फ देखिए, नहीं तो पानी के भांति होता है कि पानी को जितना ही मुट्ठी में आप पकड़िएगा, देखिए उतना ही पकड़ में आएगा, आपको लग रहा है पकड़ है, उतना ही वो आपके मुट्ठी से बाहर होते जाएगा जितना ही मुट्ठी आप टाइट कीजिएगा। तो कुछ समस्याएं तो ऐसे ही आप तटस्थ हो जाएंगे तो समय के साथ समाधान हो जाता है। हाँ, कुछ समस्याएं एक्चुअल में समस्या होता है तो उसको समाधान करने की आवश्यकता है। और इसीलिए तो कहा भी गया है हर उलझन सुलझेगी, तुम उलझना छोड़ दो, हर मंजिल मिलेगी, तुम भटकना छोड़ दो। अर्थात कि उलझन को अगर सुलझाना है तो सबसे पहले आपको नहीं उलझना पड़ेगा, और अगर मंजिल पाना है तो आपको भटकना नहीं पड़ेगा। एक रास्ता आप अच्छा से डिसाइड कीजिए, उसी पे चलिए। तो समस्या उसी ऊंट के प्रकार है, एक खत्म होगा एक चलेगा, और जब तक जीवन है तब तक समस्या रहना ही चाहिए, तभी तो जीवन का आनंद है कि आप समस्या को समाधान करने के लिए कार्य करें। तो पूरा समस्या खत्म, आपके जीवन में कोई समस्या नहीं, तो आप किस लिए सुबह में जगेंगे, क्या करने के लिए?